Hello friends, नमस्कार। Here is Ankit Sharma from Everything Lab Helpedia. और दोस्तों आज के दिन यार आपकी निकल कर आ गया P M triple S lateral entry diploma candidates की जो पी एम ट्रिपल एस की स्कॉलरशिप होती है उसकी एक notification एडवर्टीजमेंट निकल कर आई। तो फ्रेंड्स उसे देखने वाले हैं आज के दिन। और फ्रेंड्स जो आपकी कॉलेज लिस्ट रहने वाली है इसके लिए वो भी देखेंगे, और भी बाकी बातचीत आपकी रेगुलर कैंडिडेट्स हैं जो पी एम ट्रिपल एस के, उनकी जो नीट से रिलेटेड एक डाउट है, कुछ कॉलेज लिस्ट का भी डाउट है, जो भी चॉइस फिलिंग जारी है उससे रिलेटेड, और भी बाकी जो भी बातचीत है यार वो करने वाले हैं। और फ्रेंड्स पहले ये बता दूं यार, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है एवरीथिंग लैब हेल्पीडिया, ठीक है, आप ये ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स ये नया लोगो हमने डिजाइन किया है, अगर पसंद आए ना तो प्लीज़ कमेंट करके यार बता देना कि पसंद है, और एक पोल भी डाल देंगे, ठीक है, अगर अच्छा लगे तो यार ज़रूर बता देना, ठीक है, वोट कर देना। So friends without wasting any further time let's get start. तो फ्रेंड्स ये आपकी जो notification है वो निकल कर आई आपकी AICTE की साइट पर, जो यहाँ पर नीचे आपको दिख रही है ना ये साइट, यहाँ पर ये जो है निकल कर आई है आपकी notification, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं क्या पता लगा। So P M triple S for students of J and K and Ladakh online registration for diploma holders, उसकी notification है। और ये टेबल देखोगे ना, सबसे इम्पोर्टेंट बातचीत यहीं पर हुई है, ठीक है। सो, यहाँ पर क्या है, वो स्टूडेंट्स जिन्होंने डिप्लोमा पास कैंडिडेट्स हैं जो हैं कब के 2018-19 के आगे के, ठीक है, 2018-19 के, उससे पहले के एलिजिबल नहीं होने वाले, यानी कि 17-18 वगैरह के कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं होंगे। और उसके बाद है कोर्सेज कौन से हैं, इंजीनियरिंग ही होती है, इंजीनियरिंग स्ट्रीम में ही एडमिशन्स होती है डिप्लोमा कैंडिडेट्स की lateral entry. और आगे क्या कि रजिस्ट्रेशन डेट है आपकी एक वीक का टाइम है, ठीक है, 27 अक्टूबर से फोर्थ ऑफ नवंबर, करीब करीब वन वीक का टाइम मिला है, ठीक है, twenty seventh of October to fourth of November. और आपकी फाइनेंशियल हेल्प यार सेम ही रहेगी, 1.25 लाख आपके कॉलेज को मिलता है, ठीक है, और आप आगे 1 लाख पर एनम आपको मिलता है, जो 1 लाख भी ऐसे पहले 20,000 आता है, टेन टेन करके इस टाइप से आता है, ठीक है। सो यहाँ पर ऊपर क्या दिया हुआ है कि online registration for academic session under P M triple S. और यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है ये तो आप पढ़ ही लोगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, the lateral entry admission will be based on vacant left over seats of annual year 2019-20 in engineering streams only. The details regarding eligibility वगैरह दिया है, ठीक है। आपकी कॉलेज लिस्ट यार कोई स्पेसिफाइड कॉलेज लिस्ट नहीं होती है इसमें, ठीक है, कोई कॉलेज लिस्ट वो स्पेसिफाइड नहीं होती है, जो वेकेंट सीट्स बची होती है ना वहीं पर एडमिशन्स होती है। और फॉर एक एग्जांपल के तौर पर यार आपको बताऊँ, आपका एक डी टी यू करके कॉलेज होता है, दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, वो आपका 2019 मीन्स कि लास्ट ईयर जो है वो lateral entry कैंडिडेट्स को अलॉट हुआ था। क्यों? क्योंकि वहाँ की जो वो सीट्स है वो वेकेंट रह गई थी, ठीक है। डिपेंड्स करता है, डिपेंड करता है कि अगर आपकी सीट्स वेकेंट हुई तो आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, कॉलेज आपको चॉइस फिलिंग में दिखेगा, और सीट्स वेकेंट नहीं हुई तो कॉलेज नहीं दिखेंगे। इट मे बी पॉसिबल कि कॉलेज लिस्ट ज़्यादा हो, इट मे बी पॉसिबल कि वो बिल्कुल ही कम हो, ठीक है। कोई प्रॉपर कॉलेज लिस्ट नहीं रहती जो आपकी रहती है ना आपके रेगुलर कैंडिडेट्स की, थोड़े मोटे तौर पर मालूम होता है कि ये कॉलेजेस होंगे, पर यहाँ पर आपको मालूम नहीं होगा। तो ये सब यार lateral entry कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। और एक बार यार वो देखते हैं इनका लास्ट ईयर का कैलेंडर ऑफ इवेंट्स देखते हैं, काफ़ी कुछ मालूम होगा वहाँ से। सो फ्रेंड्स ये रहा आपका calendar of events from your AICTE site। यार साइट पर चेक करोगे ना सब के सब डिटेल्स मालूम हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर टाइमिंग वगैरह देख लो, इस बार काफ़ी जल्दी में हो रहा है, ठीक है। लास्ट ईयर तो इक्वली टाइम था, थोड़ा बहुत काफ़ी अधिक समय था, पर इस साल कम समय आपके लिए अवेलेबल रहने वाला है। सो डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन वगैरह भी होगी, जो शेड्यूल अभी निकल कर नहीं है, जल्दी आ जाएगा इस ईयर का भी, ठीक है। सो वेरिफिकेशन होगी, चॉइस फिलिंग वगैरह होगी, सेम प्रोसीजर। उसके बाद मेरिट लिस्ट आएगी और फिर डॉक्यूमेंट्स रीवेरिफिकेशन, जिन जिन्होंने अपना जो स्कोर कार्ड के हिसाब से अगर रैंक वगैरह गलत है तो उससे रिलेटेड आपकी रीवेरिफिकेशन होती है। फिर मेरिट लिस्ट आती है पोर्टल पर, जो मेन मेरिट लिस्ट होती है, ठीक है। And after that there will be mock allotment and round one allotment, there will not be any second round, ठीक है। रेगुलर जो lateral entry कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो राउंड सेकंड वगैरह कुछ नहीं होता, बस ये बिल्कुल सिंपल सा कैलेंडर ऑफ इवेंट है यार, ठीक है। सो फ्रेंड्स अभी आगे चलते हैं, जो रेगुलर कैंडिडेट्स के लिए इंपॉर्टेंट बातचीत है वो अभी करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अभी देखते हैं रेगुलर कैंडिडेट्स के मन में काफ़ी अधिक जो स्टूडेंट्स हैं उनके मन में एक डाउट है कि नीट हमने कर लिया हुआ है, पर आगे अभी हम कैसे करें, PMSSS का बेनिफिट कैसे लें, क्योंकि PMSSS किन के लिए होती है, ठीक है, आउटसाइड J&K, ठीक है, आउटसाइड J&K, ठीक है। पर आपके जो J&K के स्टूडेंट्स हैं वो तो एलिजिबल ही नहीं होते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, in the state of J&K all the seats of government as well as private are filled based on NEET, but all seats are filled only by the candidates having domicile of J&K। ये कारण है कि J&K के कॉलेजेस में सीट्स किन के लिए होती है, बस जो J&K के रेजिडेंट्स है, J&K के डोमिसाइल है। इट मीन्स कि बाहर के लोग यार जो 15% कोटा रहता है ना ऑल इंडिया कोटा, वो J&K में नहीं होता है। ऐसे क्या होता है, बाकी जो स्टेट कॉलेजेस है वहाँ पर 15% सीट्स ऑल इंडिया कोटा में होती है और 85 वहाँ के स्टेट के स्टूडेंट्स के लिए होती है। पर यहाँ पर J&K में थोड़ा अलग रहता है। इसी कारण जो ऑल इंडिया कोटा होता है ना, जो आपकी काउंसलिंग करवाता है, MCC आपकी काउंसलिंग करवाता है, ठीक है, वो J&K के स्टूडेंट्स के लिए कोई कोटा नहीं रखता, ठीक है। कोई एलिजिबिलिटी नहीं होती है J&K के स्टूडेंट्स को कि वो ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन ले सके। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक जो डाउट है वो तो ये है कि आपका PMSSS फिर कैसे आपको कह रहे हैं कि आउट ऑफ J&K admission होनी चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात क्या आती है यार, वो आगे हम देखते हैं, ठीक है।
सो, यहाँ पर बात आती है जो स्टूडेंट्स अप्लाई करना चाहते हैं ऑल इंडिया कोटा में वो कर सकते हैं, but how, here is the point. So देखते हैं। और यहाँ पर क्या है, ठीक है, जो अप्लाई करना चाहते हैं ना स्टेट अदर देन जे एंड के में, ठीक है, तो फिर उन्हें क्या करना पड़ता है, एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म करना पड़ता है fill during your application process. जब आप रजिस्ट्रेशन वगैरह करोगे ना एमसीसी की साइट पर, आपको मालूम होना चाहिए यार आपकी जे एंड की काउंसलिंग करवाता है जेके बोपी, ठीक है, जेके बोपी करके होता है, वो आपकी जे एंड के की काउंसलिंग करवाते हैं, और आपकी जो ऑल इंडिया काउंसलिंग एमसीसी करवाते हैं। और जब आप एमसीसी की साइट पर रजिस्टर कर रहे होगे वहाँ पर आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ठीक है। और वहाँ पर क्या होता है, अगर आप वो फिल कर रहे हो ना, then you will not be eligible for your J and K state quota, तो आप जे एंड के स्टेट में एडमिशन नहीं ले पाओगे। और ये आपका पॉइंट है, ठीक है। क्या होता है, you are by your wish opting for 15% AIQ quota all India quota being a domicile of J and K and so we you will not opt for the seats in J and K. तो ये रहा, ठीक है। और यहाँ पर ये सब होता है, पढ़ लो एक बार ही, ठीक है। You don't want to give the self, अगर आपको सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं देना है तो आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप स्टेट कोटा में एडमिशन लो। आई होप कि समझ आ गया। और अगर आप सेल्फ डिक्लेर स्टेट कोटा भी यूज़ करना चाहते हो तो आपके लिए एक दो कॉलेज ही रहता है, एक कॉलेज ही रहता है, दो भी नहीं। ए एफ एम सी पुणे जो आपका आर्म फोर्सेस मेडिकल कॉलेज पुणे में है, ठीक है, वही रहता है आपके लिए कि आप वहीं उसी के लिए एलिजिबल होंगे। और अगर आप बाकी प्राइवेट वगैरह भी एडमिशन दे देते हैं पर वो बेनिफिशियल नहीं है। तो फ्रेंड्स आई होप कि नीट का समझ आ गया होगा यार। आपको कोई डाउट होता है यार तो टेलीग्राम पे पूछ सकते हो यार, और बाकी यूट्यूब पर भी तो यार कमेंट करोगे तो पूरी कोशिश होती है कि हर कमेंट को रिप्लाई करें, पर काफ़ी अधिक संख्या में आते हैं। सो फ्रेंड्स ये भी डाउट हो गया नीट का। और फ्रेंड्स ये आ रहा है चॉइस फिलिंग के लिए, जो भी आपकी चॉइस फिलिंग जारी है ना, तो वहाँ पर यार आपसे एक बात कहना चाहूँगा कि जो कॉलेजेस कह रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं, कि मेरे से नीचे वाले को कॉलेज अलॉट हुआ है पर मेरे को वो कॉलेज दिख रहा नहीं है, उस कॉलेज की ब्रांचेस नहीं दिख रहे हैं, तो फ्रेंड्स ये पता नहीं यार, मेरे को भी समझ नहीं आ रहा है। जब हमने AICTE को कांटेक्ट किया तो उन्होंने कहा आपको कॉलेजेस दिख रहे हैं एज पर योर मार्क्स, पर नीचे की सीट्स वाले कैंडिडेट्स को भी यार टॉप ऊपर के कॉलेजेस दिख रहे हैं, पर जो ऊपर के कैंडिडेट्स हैं उन्हें वो कॉलेज नहीं दिख रहे। तो फ्रेंड्स ये एक हमारी परसेप्शन है, एक एस्टीमेट है कि it may be due to your subjects of class twelfth. जैसे कि साइंस के स्टूडेंट्स जो अभी आर्ट्स में जा रहे हैं, कई सारों को क्या हो रहा है, आर्ट्स के कोर्सेज है like your pol science honours, history honours, वो टॉप के कॉलेजेस में नहीं दिख रहे हैं। तो यही कारण है यार, जहाँ तक अभी हमने एक्सपीरियंस किया, जितना भी अभी तक ऑब्जर्व किया हुआ है ना, तो यही कारण दिख रहा है। आगे फ्रेंड्स मालूम नहीं, ठीक है, मेल भी किया पर अभी रिप्लाई नहीं आया यार। सो यही कारण है यार, ठीक है, it it will be better कि आप जो चॉइस फिलिंग में कॉलेज दिख रहे हैं उन्हीं को फिल करो, ठीक है, क्योंकि वही आप कर सकते हो यार। तो ये भी बात होगी। और फ्रेंड्स आगे आपका राउंड वन अलॉटमेंट भी तीस अक्टूबर को यार आने वाली है, थर्टीथ ऑफ अक्टूबर को पाँच बजे आपकी राउंड वन की अलॉटमेंट आएगी, जिसमें आपको मालूम होगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ और उसके बाद आपकी एडमिशन वगैरह का प्रोसीजर सब ऑनलाइन ही होगा। और डॉक्यूमेंट्स यार आपको पहले भी बताएंगे, वीडियोस में देख लेना यार, तीन चार PMSSS की वीडियो से पहले आई थी वो वीडियो, आई होप की देख लेना, ठीक है। वहाँ पर आपको सब डॉक्यूमेंट्स बताएं कि आखिरकार कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए फॉर योर एडमिशन, ठीक है। माइग्रेशन चाहिए जो आपको बोर्ड से मिलेगा, चार सौ तीस रुपया फीस होती है उसकी, ट्रांसफ़र चाहिए और ट्रांसफ़र प्रोविजनल सर्टिफिकेट करके होता है, करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए और बाकी अपने जो मार्कशीट वगैरह होती है वही चाहिए बस, ठीक है। इंपॉर्टेंट थे वो बता दिए। सो फ्रेंड्स ये सब डॉक्यूमेंट्स है यार जो आपको रेगुलर कैंडिडेट्स को चाहिए। और भी बाकी बातचीत है तो यार कमेंट कर देना, पूरी कोशिश होती है रिप्लाई करने की। और फ्रेंड्स चॉइस फिलिंग कैसे करो यार, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स बोल रहे हैं रैंक अच्छा है, दो हज़ार रैंक है पर कॉलेज नहीं अलॉट हुआ और अभी हम कैसे चेंज करें। तो कल का दिन यार, तो ये वीडियो मेरे ख्याल से सत्ताईस की सुबह को ही चढ़ पाएगी, ठीक है, due to slow internet connection, you all know that. तो आपको बता दूं चॉइस फिलिंग करो यार कि अगर आपने जो फॉर एग्जांपल दो हज़ार रैंक है और कॉलेज नहीं ना मिला और ओपन कैटेगरी के हो, तो देखो कि आखिरकार आपसे नीचे के कैंडिडेट्स को कौन सा कॉलेज अलॉट हुए, क्योंकि वही कॉलेज आपको अलॉट होने वाला है। और उस कॉलेज में क्या क्वालिटी है वो आप गूगल वगैरह करोगे ना तो आपको मालूम हो ही जाएगा, ठीक है। एंड फ्रेंड्स एक और बात बोलूँ, don't rely solely on your N I R F rankings, ठीक है। काफ़ी अलग अलग क्राइटेरियाज पे वो बेस्ड होती हैं। और लोकेशन भी देख लेना यार, क्योंकि काफ़ी अधिक कैंडिडेट्स इसलिए अपना कॉलेज को छोड़कर आते हैं। मेरे सीनियर्स भी कुछ छोड़कर आए थे क्योंकि उन्हें लोकेशन नहीं सूट की थी, ठीक है, लैंग्वेज नहीं सूट की, खाना वगैरह सूट नहीं किया यार, तो छोड़कर आना पड़ता है उन्हें। तो इन सब पॉइंट्स को ध्यान में रखकर ही फिल करना, ठीक है। सो फ्रेंड्स इतने थे यार आज की इस वीडियो में। आई होप कि आपके यार सारे के सारे डाउट्स मैंने क्लियर किए होंगे, और अगर नहीं किया यार तो माफ़ कर देना यार। तो फ्रेंड्स इतने था आज की इस वीडियो में। आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। और फ्रेंड्स मन में कोई डाउट है तो कमेंट कर देना, टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकॉन भी दबा देना। So friends let's end it.